शहद सदियों से ही एक महत्वपूर्ण औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। शहद न सिर्फ खाने में ही स्वादिष्ट होता है, बल्कि सेहत के लिए भी कई तरह से फायदेमंद होता है। लेकिन कुछ चीज़ों के साथ मिलाकर शहद का सेवन करना पड़ सकता है भारी। एक रिपोर्ट देखिए। Vitamin A, B, C, calcium, iron और आयोडीन जैसे पोषक तत्वों से भरपूर शहद के सेवन से शरीर में ऊर्जा और स्फूर्ति आती है। कई तरह के रोगों से लड़ने के लिए शहद शक्ति देता है, लेकिन कुछ चीज़ों के साथ मिलाकर शहद का सेवन सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है। आज हम आपको उन चीज़ों के बारे में बताएंगे जिनके साथ शहद का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। चाय या कॉफ़ी के साथ। आपने बहुत बार लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि सर्दी जुकाम होने पर शहद को चाय या फिर कॉफ़ी के साथ लें। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो आज ही इस आदत को छोड़ दें। शहद को चाय या फिर कॉफ़ी के साथ लेने से आपकी बॉडी का टेम्परेचर और बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से घबराहट और तनाव हो सकता है। तेज गर्म पानी के साथ ना लें। अक्सर लोग वजन कम करने या फिर सर्दी जुकाम से बचने के लिए सुबह सबसे पहले गुनगुने पानी में शहद डालकर पीते हैं। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि पानी तेज गर्म ना हो। ज़्यादा गर्म पानी के साथ शहद लेने से शरीर में गर्मी पैदा होती है, जिससे पेट संबंधी बीमारी होने की आशंका बढ़ जाती है। गर्म चीज़ों के साथ खाने से बचें। शहद की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसे गर्म चीज़ों के साथ खाने से बचना चाहिए। गर्म खाने के साथ शहद के सेवन से पेट खराब हो सकता है। इसके अलावा आपको और भी कई तरह की सेहत से जुड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है।